कुआं बनवाने की इजाजत मिलने पर कुएं के लिए ईंटें बनाने का भट्ठा भी लगाया गया। बाबा जी महाराज ने अपने हाथ से उसे तारीख 16 मई अठारह को सुलगाया। ध्यान दें कि डेरे में ईंट का भट्ठा तब से कायम है और अब डेरे के सब मकान, सड़कें, दीवारें आदि इसी भट्ठे की ईंटों से बने हैं। पहले भट्ठा उस जगह था जहां आजकल लंगर है। बाद में उसे डेरे की सीमा में उत्तर की ओर दीवार के पास रखा गया। आजकल भट्ठा डेरे के बाहर के खेतों में ग्राम काने वाली के करीब है। कुआं बनकर पूरा होने का समाचार बाबा जी महाराज ने हुजूर को 9 दिसंबर अठारह के पत्र में इस प्रकार दिया। पानी पहले सुराही में भरकर आगरा चाचा जी सेठ प्रताप सिंह जी के पास भेजा है। सब संगत में बरताया गया होगा। सो कुआं बन गया है और पानी सात हाथ आया है, सो बहुत है, और रेत थोड़ी आई थी, सो इसी गहराई तक कुआं रहा है। 24 अगहन व 8 दिसंबर को पूरा हो गया है। मुहूर्त आपके आने पर करना है। इन्हीं दिनों एक दिन सत्संग में हुजूर सावन सिंह जी ने बाबा जी महाराज से अर्ज की कि हुजूर, संगत के लिए कोई मकान नहीं है। उस समय तक छोटा सत्संग घर था जो कुएं के बनाने से बची ईंटों से बनाया गया था। बाबा जी ने फरमाया, दरिया लागे ही है, यानी नदी पास ही है। फिर कुछ सोचकर इजाजत दे दी। उन दिनों ब्यास दरिया के पानी की मार से किनारे की मिट्टी खिसक रही थी और वड़ाइच गांव ढह रहा था। गांव वालों ने हुजूर महाराज सावन सिंह जी से कहा, यह आप क्या कर रहे हो? दरिया के ढाहे में कोठरियां बनवा रहे हो। ढाहे यानी जमीन का वह हिस्सा जो पानी की मार की वजह से ढह रहा हो। पर हुजूर ने जवाब दिया कि अगर बाबा जी की संगत इनमें एक दिन भी ठहर जाए तो मेरे लिए बहुत है, मेरी सारी सेवा सफल हो जाएगी। सो उस वक्त 5 कोठरियां नीचे और 4 ऊपर बनाई गईं। धीरे धीरे संगत बढ़ने लगी। यह देखकर हुजूर ने फिर बाबा जी महाराज से विनती की कि एक बड़ा सत्संग घर बनाया जाए, क्योंकि छोटे से सत्संग घर में सारी संगत नहीं समा सकती है। इस पर बाबा जी ने फरमाया कि दरिया करीब ही है, यहां ज्यादा रुपया खर्च नहीं करना चाहिए। हुजूर ने बड़ी नम्रता के साथ अर्ज की, हुजूर, अगर आप एक दिन भी सत्संग घर में सत्संग कर लेंगे तो मैं अपनी सेवा सफल समझूंगा, उसके बाद चाहे दरिया बहा ले जाए। यह सुनकर बाबा जी ने बड़ी खुशी के साथ मंजूरी दे दी। इस प्रकार बड़ा सत्संग घर जो कुएं के पास है बनाया गया।
एक बार बाबा जी से अमृतसर के एक व्यापारी सत्संगी ने कहा, हुजूर, आपने यह कैसी जगह पसंद की है? यहाँ तो चारों ओर कीकर यानी बबूल के पेड़ और कांटे वाली झाड़ियों के सिवा कुछ भी नहीं है। बाबा जी ने जवाब दिया, बच्चू, मेरी इच्छा होती है कि इन कीकरों को भी मनुष्य जन्म दे दूँ। ध्यान दें कि बाबा जी महाराज अपने सत्संगियों को प्यार के साथ बच्चू कहकर पुकारते थे। फिर फरमाया, यही जगह एक दिन ब्यास स्टेशन तक आबाद हो जाएगी। जिस सुनसान जगह में लोग आने से भी डरते थे, वह आज सचमुच आबाद ही नहीं हो गई, बल्कि संसार के लिए रूहानियत का एक बड़ा केंद्र बन गई है। बाबा जी महाराज सत्संग के लिए धालीवाल, भंडाल और काले कई बार जाते थे। धालीवाल की संगत जोर देती थी कि आप पेंशन के बाद धालीवाल में आकर रहें और अपना पक्का डेरा यहीं बनाएँ। लेकिन बाबा जी ने कहा, इस जगह दरिया की मार है, मैं तो डेरा किसी ऊँची जगह बनाऊँगा जहाँ दरिया मार ना कर सके। धालीवाल गाँव को बाद में दरिया से काफी नुकसान हुआ और उसका बहुत सा हिस्सा पानी में चला गया। भंडाल का इंदर सिंह बाबा जी महाराज के पहले सत्संगियों में से था। वहाँ से धीरे धीरे और भी प्रेमी यहाँ सत्संग सुनने के लिए आने लगे, परंतु कर्मकांड से बंधे कुछ जीव इनकी आलोचना करने लगे और कुछ लोग तो बाबा जी महाराज की निंदा भी करने लगे। संगत ने दुखी होकर बाबा जी की सेवा में चिट्ठी लिखी। बाबा जी सदा दयालु और बख्शिंद थे। आपने जवाब दिया, सत्संगियों को आपस में बहुत मेल मिलाप रखना चाहिए, क्योंकि आप सब एक ही हैं जी। और सतगुरु पर पक्का भरोसा करो कि एक दिन हमें साथ ले जाएँगे। अगर कोई हमारी निंदा करे तो घबरा नहीं जाना है जी। संतों की मौज होती है कि जिनको उन्होंने भजन दिया है उनका तो वे उद्धार कर चुके हैं, जो जो सत्संगी नहीं उनका अपनी निंदा करवाकर उद्धार करेंगे। दूसरा और कोई उपाय नहीं है। इस तरह जो भजन के बिना है वे तरेंगे। संतों की मौज को संत ही जानते हैं। मैं आप पर बहुत बहुत राजी हूँ जी। कई बार बाबा जी अपने सत्संगियों को पहले से ही बता देते थे कि कर्मों की वजह से तुम पर तकलीफ आने वाली है, परंतु थोड़े दिन के बुखार में बख्श दी जाएगी। अपने पत्रों में आप कई बार सत्संगियों को पहले से लिख देते थे कि अमुक तकलीफ आने वाली है, पर थोड़े में भुगता दी जाएगी। बाबा जी महाराज प्रेम और दया की मूरत थे।
आपकी दया मेहर की कई साखियाँ आपके सत्संगी सुनाया करते थे। हुजूर महाराज सावन सिंह जी ने एक बार बाबा जी से पत्र द्वारा अर्ज की कि मेरे ऑफिस में एक शख्स हरिराम काम करता है, जो नाम का बड़ा ख्वाहिशमंद है। आपने यह भी लिखा कि वह बाबा जी को पूर्ण पुरुष मानता है और चाहता है कि इसी जन्म में उसे नाम मिल जाए। बाबा जी महाराज ने बड़े स्पष्ट शब्दों में जवाब लिखा, जिस दिन से हरि राम हम पर पक्की प्रतीति कर चुका है, उसी दिन से उसके दिन रात लेखे में हैं। उसको नामदान की दया मेहर दृष्टि द्वारा पहुंचेगी। अब अगर उसकी देह छूट भी जाए तो फिर से मनुष्य देह मिलेगी, चौरासी में नहीं जाएगा। बाबा जी महाराज के बारे में उनके सत्संगी सुनाया करते थे कि बाबा जी का वर्ण हल्का गेहुआ था, कद मध्यम, चेहरा अत्यंत आकर्षक तथा प्रभावशाली, नेत्रों में नूर तथा वाणी प्रेम और मिठास से भरपूर थी। सत्संगी उनके शारीरिक बल के बारे में कई किस्से सुनाया करते थे। सरदार फतेह सिंह बलटोहे वाला अपने वक्त के मशहूर पहलवान पुरुषों में था। वह रहट की माल यानी माला को, जबकि डोल भरे हुए होते थे, उठा लिया करता था। दो ऊंटों को पास पास खड़ा करके छलांग लगाकर उन्हें पार कर लेता था। एक बार ऊंट पर सवार होकर जंगल में अकेला जा रहा था। हाथों में सोने के कड़े पहने हुए थे। रास्ते में दो डाकू आ गए और बोले कि कड़े उतार दो। इस पर फतेह सिंह बोला कि तुम दोनों एक एक तरफ से आकर मेरे हाथों से निकाल लो। जब वे दोनों ऊंट के दोनों ओर से कड़े लेने आए तो फतेह सिंह ने एक एक हाथ से एक एक डाकू के केश पकड़ लिए और उन्हें वैसे ही उठाकर लटकाए हुए मील भर तक ले गया। बड़ी मिन्नत करने पर छोड़ा। बाबा जी महाराज के बारे में वह कहा करता था कि मैं और बाबा जी सन अठारह में साथ थे। एक दिन मैंने अपनी ताकत की प्रशंसा की तो बाबा जी ने कहा कि मनुष्य को अपनी ताकत का अहंकार नहीं करना चाहिए। फतेह सिंह बोला कि सच्ची बात का क्यों अहंकार ना करूँ? बाबा जी उस वक्त चारपाई पर बैठे थे। उठकर चारपाई पर एक पैर रखकर बोले, अच्छा, इस चारपाई का एक पाया उठा दो। फतेह सिंह ने बहुत तेरा जोर लगाया, मगर चारपाई का पाया ना उठा सका। फिर वह बाबा जी के चरणों में गिर पड़ा। हुजूर महाराज सावन सिंह जी के प्रति बाबा जी महाराज का बहुत प्रेम था। हुजूर के अर्ज करने पर बाबा जी आपके घर महिमा सिंह वाला तशरीफ ले गए।
तब हुजूर को नामदान मिले कुछ ही दिन हुए थे। आपकी दिली ख्वाहिश थी कि राधा स्वामी नया नया नाम है और लोगों को अभी इसकी जानकारी नहीं है, सो बाबा जी यहाँ सत्संग में श्री गुरु ग्रंथ साहब का शब्द लेवें तो अच्छा है। बाबा जी अंतर्यामी थे। आपने सत्संग में श्री गुरु ग्रंथ साहब का ही शब्द लिया, परंतु रात को बीबी रुक्को कोठे पर चढ़कर ऊंचे स्वर में स्वामी जी महाराज के शब्द पढ़ने लग गईं। बीबी रुक्को की आवाज बड़ी ऊंची थी, जब शब्द पढ़ती दूर दूर तक सुनाई देता था। बीबी रुक्को को कौन रोक सकता था? हुजूर सुनाया करते थे कि उसके शब्द पढ़ने से दस पंद्रह मिनट में मेरी लोक लाज निकल गई। हुजूर महाराज सावन सिंह जी की इच्छा थी कि आपकी माताजी को नामदान मिल जाए। आपकी विनती पर बाबा जी महाराज ने वहां महाराज सावन सिंह जी की माता जीवनी जी, धर्मपत्नी बीबी किशन कौर, दादा सरदार शेर सिंह जी, जिनकी उम्र उस समय नब्बे वर्ष की थी, और बड़े पुत्र सरदार बचिंत सिंह जी को नामदान बख्शा। हुजूर के एक मित्र मुंशी नारायण सिंह हुजूर को सत्संगी हो जाने पर ताने सुनाते थे। उन्होंने भी बाबा जी से नाम ले लिया और इस प्रकार अपने पूरे कुटुंब को नाम दिला दिया। इसके बाद बाबा जी महाराज कई बार महिमा सिंह वाला तशरीफ ले जाते रहे। जब भी बाबा जी वहां आते, हुजूर महाराज सावन सिंह जी आपकी सभी सेवा अपने हाथ से करते। एक बार बाबा जी महाराज के लिए हुजूर खुद आटा पीस रहे थे। आपको चक्की से आटा पीसते देखकर आपकी पुत्रवधू यानी सरदार बचिंत सिंह जी की धर्मपत्नी ने विनती की कि मैं आटा पीस दूं। इस पर हुजूर ने जवाब दिया, नहीं बेटी, यह तो मेरी ही सेवा है। खुद आटा पीसकर भोजन तैयार करके बाबा जी को भोजन कराया। बाबा जी महाराज के स्नान के लिए हुजूर खुद कुएं से पानी निकालकर लाते थे। बाबा जी महाराज ने चौंतीस साल सेना में नौकरी करके हक हलाल की कमाई द्वारा अपना गुजारा किया तथा रिटायर होकर पेंशन पर आए। आप हर महीने अपनी पेंशन लेने सठियाला गांव, जो डेरा से दो तीन मील दूर था, वहां जाते थे। आपका जीवन सादा था, रहनी बड़ी पवित्र और ऊंची थी। अपनी पेंशन में से अपना खर्च चलाने के बाद आने वाले सत्संगियों की सेवा में भी खर्च करते थे। कुछ निकट के प्रेमी सत्संगियों को आप लंगर में नहीं खाने देते थे, बल्कि उन्हें अपने चौके से खाना खिलाते थे।
आप कपड़े बहुत कम रखते थे। सामान के नाम पर थाली, कटोरी, लोटा, एक चारपाई, बिस्तर, एक जोड़ी जूते व खड़ाऊं, एक छड़ी और गिनती के कपड़े रखते थे। अपने सत्संगियों को आप हमेशा हक हलाल की कमाई का आदेश देते थे। वह फरमाते कि ऊँचे उसूल, पवित्र रहनी और हक हलाल की कमाई भजन के लिए बहुत ज़रूरी है। बाबा जी महाराज जब भी डेरे में होते तो सत्संग रोज करते थे। भंडारे के दिनों में चालीस से पचास स्त्री पुरुष आ जाते थे। वैसे रोज के सत्संग पर कभी चार पाँच तो कभी आठ दस लोग होते थे। कभी आप ज़मीन पर मोटी चटाई पर सफ़ेद आसन बिछाकर बैठते और सत्संग फरमाते तो कभी चारपाई पर बैठकर। बीबी रुक्को या भाई ज्वाला सिंह शब्द पढ़ा करते थे। बीबी रली, जो छह वर्ष की उम्र से डेरे में रहती आई हैं और जिन्होंने बाबा जी महाराज के भी दर्शन किए, वह बताती हैं कि उन दिनों भंडारे के समय संगत तीस या चालीस तक होती थी और प्रसाद बनाने में दस सेर सूजी और बीस सेर शक्कर लगती थी। अब भंडारों में तीन चार लाख लोग आते हैं और लंगर में सिर्फ़ एक वक्त के खाने में तीन चार मन नमक लगता है। बाबा जी महाराज के समय डेरे में कोई दुकान नहीं थी। आटा, दाल आदि के सिवाय और कोई भी चीज़ पास के गाँवों में नहीं मिलती थी। डाक हफ़्ते में तीन बार आती थी। चिट्ठी लिखने का कागज़ तक शहर से मंगाना पड़ता था। बाबा जी अपने पत्र मिल्खी राम जी, जो बीबी रली के पिता थे, उनसे लिखवाते थे। कई बार खुद भी लिखते थे। सत्संगियों का रहन सहन सादा होता था। सादा खाना, सादा पहनना और पवित्र विचार उस समय की विशेषता थी। घी भोजन का ज़रूरी हिस्सा था, परंतु बाबा जी की खुराक बहुत कम थी। जो बीबी रुक्को बना देती, खा लेते थे। कई बार आठ आठ दिन भजन में बैठे रहते। बीबी रुक्को चिंता करने लगती और वड़ाइच से आने वाले सत्संगियों से कहती, भाई बाबा जी आज दस दिन से भजन में बैठे हैं, उठने का ख्याल ही नहीं है। बाबा जी तथा आने वाली संगत के लिए बीबी रुक्को खाना बनाती और पानी भरकर लाती।
बाबा जी की उन्होंने बहुत सेवा की और उनके चरणों में बीबी रुक्को का बहुत प्यार था। इसीलिए बीबी जी का ख्याल था कि बाबा जी के बाद गुरु गद्दी उनके घर में ही रहे और वह बाबा जी के भाई जीवन सिंह के पुत्र स्वामी सिंह को गद्दी दिलाना चाहती थीं। बाबा जी महाराज बीबी रुक्को को समझाते कि बीबी, यह इस चीज के लायक नहीं है और इसे जल्दी ही गुजर जाना है। बाबा जी के बाद जल्दी ही स्वामी सिंह की मृत्यु हो गई। बाबा जी के दो भाई थे, जीवन सिंह और दान सिंह। दोनों का बाबा जी से बड़ा प्रेम था और सत्संग में बराबर आया करते थे। दो बहनें, बीबी ताबो और बीबी राजो थीं। बीबी ताबो शुरू से जानती थीं कि उनके भाई जयमल सिंह जी साधारण मनुष्य नहीं हैं और अपने परिवार के लोगों से कहा करती थीं कि ये मेरे भाई बड़ी करनी वाले महात्मा हैं। बाबा जी के चोला छोड़ने के कुछ समय बाद भाई दान सिंह गुजर गए और उसके कुछ समय बाद उनके दूसरे भाई भी चोला छोड़ गए। इस समय बाबा जी के परिवार या वंश का कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं है। बाबा जी महाराज भजन करने पर हमेशा बहुत जोर देते थे। सीधे सादे सरल हृदय लोगों में भजन की लगन भी थी। हुजूर महाराज जी कभी-कभी सत्संग में उस समय के अभ्यासियों की बातें सुनाते थे। जब हुजूर बड़े महाराज जी बाबा जी महाराज के पास आए, उन दिनों मच्छर और रामदित्ता नामक दो जाट भंडाल गांव से आया करते थे। अच्छे प्रेमी थे। जब तक सुबह भजन में उन्हें बाबा जी महाराज के दर्शन नहीं होते, वे अपने कामकाज को हाथ नहीं लगाते थे। उन्हें रोज अंतर में बाबा जी के दर्शन होते थे। जो सच्चे प्रेमी होते हैं, गुरु भी उनकी कभी-कभी आजमाइश करता है। एक बार उन्होंने मक्की बोई हुई थी और फसल भी बढ़ रही थी। एक दिन रहट से पानी लाने की उनकी बारी थी। रामदित्ता बोला, मच्छर, आज बाबा जी महाराज के दर्शन नहीं हुए। मच्छर ने कहा, मुझे भी नहीं हुए, लेकिन अगर आज पानी ना दिया तो मक्की सूख जाएगी। रामदित्ता बोला, सूख जाए तो गुरु की ही तो है, सूख जाने दो। यह कहकर दोनों दोबारा भजन में बैठ गए। जब अंदर बाबा जी के दर्शन हुए तो उठकर पानी दिया।
हुजूर महाराज सावन सिंह जी जब डेरे आते तो बाबा जी हमेशा उन्हें अपनी कोठरी में ठहराते थे। उन दिनों डेरे में सिर्फ दो चारपाइयां थीं। एक तो बाबा जी महाराज की चारपाई, जो अब तक डेरे में मौजूद है, और दूसरी बीबी रुक्को की चारपाई। बीबी रुक्को की चारपाई बहुत छोटी थी। सब संगत जमीन पर सोती थी। सर्दी में लोग पराली यानी धान आदि का पयाल बिछाकर उस पर खेस या चादर बिछाकर सोते थे। गर्मी में जमीन पर चटाई या खेस बिछा लेते थे। हुजूर महाराज सावन सिंह जी बाबा जी के पलंग के नीचे फर्श पर ही सो जाते थे। बाबा जी के चोला छोड़ने के बाद हुजूर बड़े महाराज जी कभी उस कोठरी में नहीं सोते थे। वह जब भी डेरे आते तो बाबा जी की कोठरी में भजन करने जरूर बैठते थे। बाद में जब कोठरी की जगह कमरा और मौजूदा इमारत बनाई, तब हुजूर ने इस बात का खास ख्याल रखा कि बाबा जी महाराज की पवित्र कोठरी के मलबे में से कुल ईंटें, मिट्टी, पत्थर आदि का एक कण भी बाहर ना जाए। उन्होंने बाबा जी की कोठरी की दीवारों और छत की सारी मिट्टी, ईंटें आदि उसी जगह प्लिंथ यानी फर्श में दबा दी और उस पर बाबा जी का कमरा बना दिया। इसीलिए इस इमारत का फर्श इतना ऊंचा है। बाबा जी महाराज का पलंग और बिस्तर अब भी इस कमरे में उसी स्थान पर रखा है। हुजूर महाराज जी जब भी नामदान देने जाते या डेरे से बाहर दौरे पर जाते तो जाने से पहले बाबा जी के कमरे में कुछ देर भजन में बैठा करते थे। यही नियम सरदार बहादुर महाराज जी और महाराज चरण सिंह जी का भी रहा है। बीबी रली सुनाया करती थी कि एक बार स्वामी जी महाराज ने अपना शॉल बाबा जी को बख्शा। वह शॉल बाबा जी कभी-कभी ओढ़ते थे। चोला छोड़ने से कुछ समय पहले बाबा जी ने वह शॉल हुजूर महाराज सावन सिंह जी को दे दिया। हुजूर अक्सर भंडारों के अवसर पर उसे ओढ़कर सत्संग में तशरीफ लाते थे। बाद में हुजूर महाराज चरण सिंह जी कभी-कभी बाबा जी महाराज के भंडारे के दिन उस शॉल को ओढ़कर सत्संग में पधारते थे। स्वामी जी महाराज के चोला छोड़ने के बाद भी बाबा जी, माता राधा जी तथा चाचा जी सेठ प्रताप सिंह जी के पास आगरा जाते रहते थे। कई बार आप हुजूर महाराज सावन सिंह जी को भी साथ ले जाते थे।
माताजी, चाचा जी तथा उनका पूरा परिवार बाबा जी के प्रति बहुत प्रेम भाव रखता था तथा आपकी इज्जत करता था। यह प्रेम आगरा से आए तथा लिखे गए पत्रों से साफ जाहिर होता है। एक बार सेठ प्रताप सिंह जी का बाबा जी के पास पत्र आया कि चूंकि सत्संग में फिरकाबंदी और गिरोहबंदी होती जा रही है, इसलिए सब मिलकर एक सदर सभा कायम करें जिसमें आप भी एक मेंबर हों। इसके जवाब में बाबा जी ने जो लिखा और सेठ प्रताप सिंह जी की ओर से जो पत्र आया, उसका जिक्र हुजूर महाराज सावन सिंह जी को लिखे अपने नवंबर 1902 के पत्र में इस प्रकार किया है। आगरा से जनाब चाचा जी का हुक्मनामा आया था कि 10 मेंबरों के लिए तुम दस्तखत कर दो जो कि तय हुए हैं। मैंने चाचा जी से यह अर्ज की कि मैं हुजूर स्वामी जी दीनदयाल को और आपको और महाराज सुचेत सिंह और सुदर्शन सिंह और स्वामी जी के वंश के सिवाय किसी को नहीं मानूंगा। पीछे माना नहीं, न आगे मानूंगा। फिर वह हुक्म दोबारा वापस हुआ कि इसी तरह चाहिए था, तुम्हारी प्रीति और प्रतीति देखनी थी, सो देखी गई और बहुत खुश हुए। बाबा जी महाराज के समय में स्वामी जी महाराज की वाणी हिंदी में छप चुकी थी, लेकिन बाबा जी की इच्छा थी कि पंजाबी में भी सार बचन वार्तिक और सार बचन छंद बंद छापे जाएं। सन 1901 में बाबा जी ने स्वामी जी महाराज के छोटे भाई सेठ प्रताप सिंह जी से आज्ञा लेकर सार बचन वार्तिक तथा छंद बंद दोनों पुस्तकों को पंजाबी में छपवाने का आदेश दिया। बाबा जी महाराज अपने पत्रों में हुजूर महाराज सावन सिंह जी को इनके प्रकाशन के बारे में बराबर लिखते रहते। आपका आदेश था कि जो पोथी सेठ प्रताप सिंह जी के पास से आई है उसमें एक मात्रा भी इधर से उधर ना हो। इसी सिलसिले में अपने एक पत्र में आपने लिखा, मगर इतना फर्क जरूर हो कि यह ना लिखा जाए कि स्वामी जी का कोई गुरु नहीं था, क्योंकि बाबा जी महाराज फरमाया करते थे कि स्वामी जी ने उपदेश तुलसी साहब हाथरस वालों से लिया था। 1903 में दोनों पुस्तकें पंजाबी में छपकर आ गईं। बाबा जी महाराज अपने सत्संग में हमेशा बहिर्मुखी क्रियाओं की मनाही करते थे। संतों के फोटो, चित्र आदि की पूजा के बारे में भी आपके विचार स्पष्ट थे।
आप बार बार हुक्म देते थे कि फोटो की पूजा करना गलत है और यहाँ तक फरमाते थे कि मेरी फोटो कोई सत्संगी ना रखे। एक बार कुछ सत्संगियों ने आपसे अर्ज की कि हुजूर, आगरा में स्वामी जी महाराज की समाधि बनाई जा रही है और वे लोग चंदा भी मांग रहे हैं। इस पर बाबा जी ने फरमाया, संतों की तालीम ही उनकी असली यादगार है। समाधियों के द्वारा संत जिंदा नहीं रहते। समाधियां तो बहिर्मुखी साधन की ओर ले जाती हैं। स्वामी जी का उपदेश तो हमेशा अंतर्मुख अभ्यास का ही रहा है। फिर बाबा जी ने अपने सत्संगियों को हुक्म दिया कि मेरे बाद मेरी समाधि हरगिज ना बनवाना। हुजूर महाराज सावन सिंह जी की कमाई से बाबा जी हमेशा डेरे में रुपया लगाते थे। कुआँ, छोटा और बड़ा सत्संग घर, कई कोठरियों, कमरों आदि में अधिकांश रुपया हुजूर की सेवा में से ही लगा है। आगरा में स्वामी बाग में जो कोठरियाँ बनी, उनमें भी हुजूर की सेवा का बहुत बड़ा हिस्सा है। कई बार हुजूर पहाड़ों में अपनी नौकरी के समय वहाँ से गर्म कपड़ा अथवा इसी प्रकार की वस्तुएँ सेठ प्रताप सिंह जी के लिए बाबा जी के पास भेजा करते थे। बाबा जी उन्हें आगरा भेजते और चाचा जी बड़े प्रेम से उन्हें स्वीकार करते। बाबा जी कई बार हुजूर से फरमाते थे कि अपनी महिमा सिंह वाला की जमींदारी में से कुछ अनाज डेरे जरूर भेजा करो। बाबा जी के हुक्म के अनुसार हुजूर लंगर के लिए गेहूँ, मक्की आदि अनाज बराबर भेजते रहते थे। जब हुजूर महाराज जी ने सिरसा में जमीनें खरीदी तो वहाँ से आप लंगर के लिए हमेशा सामान भेजते रहते। यह सिलसिला आज भी जारी है और हुजूर के परिवार की ओर से हर साल सैकड़ों मन सामान ट्रकों में भरकर लंगर के लिए भेजा जाता है। राय साहब मुंशी राम जी अपनी डायरी में लिखते हैं कि हुजूर महाराज सावन सिंह जी फरमाया करते थे कि सेवा बड़ी खुशकिस्मती से मिलती है और कभी व्यर्थ नहीं जाती। जब हुजूर ने नाम नहीं लिया था तो अपनी सारी कमाई अपनी माताजी के सामने लाकर रख देते थे, कभी अपनी पत्नी को नहीं दी। अगर पत्नी मांगती तो आप फरमाते कि माताजी से ले लो। जब नाम ले लिया तो घर वालों से कह दिया कि अब गुरु का अधिकार पहले है। जो तनख्वाह में से खर्च के बाद बचता आप बाबा जी के सामने लाकर रख देते। वे जो मुनासिब समझते घर वालों को दे देते और बाकी साध संगत की सेवा में खर्च कर देते। इस तरह डेरे में कुआँ, छोटा और बड़ा सत्संग घर, कोठरियाँ, रसोई वगैरह सब बाबा जी ने हुजूर की सेवा में से बनवाई। इस बात का जिक्र करके हुजूर फरमाते थे कि उस सब सेवा के फलस्वरूप आज बाबा जी ने लाखों रुपए सालाना की आमदनी मेरे लड़कों को बख्शी है।
एक बार बाबा जी महाराज हुजूर के साथ मरी पहाड़ पर तशरीफ ले गए। हुजूर के बंगले के सामने मौजपुरी अथवा मोक्षपुरी का पहाड़ था, जो हिंदुओं का तीर्थ स्थान था। वहां के बहुत से खूबसूरत नजारों की ओर इशारा करके हुजूर ने अर्ज की, महाराज जी देखिए कितने सुंदर पहाड़ हैं। इस पर बाबा जी ने फरमाया कि मैं पहले इस जगह को देख चुका हूं। हुजूर ने सोचा कि शायद बाबा जी सैनिक सेवा के समय अपनी पलटन के साथ यहां आए होंगे। जब पूछा तो बाबा जी ने जवाब दिया कि नहीं, इससे भी पहले यहां आ चुका हूं, जब ये पहाड़ बने भी नहीं थे और इस जगह मैदान था। बाबा जी महाराज कई बार फरमाते थे कि अकाल पुरुष आपको इससे पहले भी जीवों को सचखंड ले जाने के लिए यहां भेज चुका है। एक बार बाबा जी महाराज के पास तीन पंडित आए। उनका किसी शास्त्र के अर्थ के विषय में आपस में मतभेद था। उनमें से एक ने कहा कि चलो महाराज जयमल सिंह जी के पास चलें, वह बड़े ऊंचे महात्मा हैं और अंदर जाते हैं। जब आए और अपनी शंका बताई तो बाबा जी ने सरलतापूर्वक कहा कि मैं संस्कृत नहीं जानता, परंतु उनको साधारण बातचीत के सिलसिले में पूरी बात समझा दी। तब उन्होंने विनती की कि महाराज जी हमें नाम दो। बाबा जी ने जवाब दिया कि वाचक ज्ञानी और विद्या का आसरा लेने वाले नाम की कमाई नहीं कर सकते। यह सुनकर बाकी पंडित तो चले गए, पर एक रह गया। उसने नाम मांगा, बाबा जी ने दे दिया। छह महीने के बाद वह फिर बाबा जी के पास आया और कहने लगा कि यह सुरत शब्द योग का तरीका अच्छा नहीं है, प्राणायाम अच्छा है। कुछ महीनों के बाद फिर आया और बोला कि प्राणायाम भी अच्छा नहीं है, आप मुझे दिखाइए कि अंदर क्या है। इस पर बाबा जी ने उसे समझाया कि नाम की कमाई करो। वह चला गया। कई दिनों बाद एक बार बाबा जी महाराज अपनी पेंशन लेने सठियाला जा रहे थे तो वही पंडित रास्ते में मिला और जिद करने लगा कि यहां एकांत है, मुझे जरा सा अंदर का हाल दिखा दो। बाबा जी महाराज ने उसे समझाया कि उसका नुकसान हो जाएगा, लेकिन उसने अपनी जिद ना छोड़ी। इस पर बाबा जी ने उसे वहीं बिठाया और अपनी जरा सी तवज्जो दी। जब तवज्जो दी तो वह चिल्लाकर एक और गिर पड़ा और कहने लगा, मुझे संभालो। बाबा जी ने फरमाया कि अंदर से ख्याल छोड़ दो। जब ख्याल छोड़ा तो बाहर आ गया। बोला कि अंदर करोड़ों बिजलियां टूट पड़ी थीं। फिर बाबा जी ने उससे कहा कि तेरी उम्र के तीन साल बाकी हैं, चाहे भजन कर ले चाहे दुनिया का काम कर ले।
आप फरमाते थे कि संतों से कभी जिद नहीं करनी चाहिए, बल्कि उनकी मौज में रहना चाहिए। जब भी वे ठीक समझेंगे, खुद अंदर ले जाएँगे। यह साखी हुजूर महाराज सावन सिंह जी कभी कभी सत्संग में सुनाया करते थे। एक बार बाबा जी महाराज सत्संग के लिए अंबाला तशरीफ़ ले गए। वहाँ मोतीराम टेलर मास्टर बड़ा प्रेमी सत्संगी था। बाबा जी उसके यहाँ ठहरे और कुछ दिन सत्संग करते रहे। बाबा जी का सत्संग सुनकर लोग बहुत प्रभावित हुए। वहाँ के मजिस्ट्रेट का एक रिश्तेदार हुक्म सिंह रोज सत्संग में आता था। उसने नामदान के लिए विनती की, परंतु बाबा जी ने उसे टाल दिया। हुक्म सिंह ने मोतीराम के आगे नाम प्राप्ति की इच्छा प्रकट की। मोतीराम ने सोचा कि यह एक बड़ा आदमी है, बुद्धिमान और प्रतिष्ठित व्यक्ति है। अगर यह नाम ले ले तो सत्संग की रौनक बढ़ जाएगी। यह सोचकर उसने बाबा जी से अर्ज़ की, परंतु बाबा जी ने इनकार कर दिया। लेकिन भाई मोतीराम ने बहुत आग्रह किया। इस पर बाबा जी ने फरमाया कि चाहे हज़ार जीवों को नाम दिला लो, पर हुक्म सिंह के लिए जिद ना करो, क्योंकि इसके कर्म बड़े सख्त हैं। भाई मोतीराम ने कहा, बाबा जी, अगर आपके पास आकर भी कर्म रह गए तो फिर दुनिया में इसके लिए और कौन सी जगह है? बाबा जी महाराज का विचार अंबाला में एक महीना रहकर सत्संग करने का था। परंतु मोतीराम के बहुत हट करने पर आपने फरमाया, अगर तुम इसे नाम दिलाना चाहते हो तो नाम मैं दे दूँगा, लेकिन फिर यहाँ और नहीं ठहरूँगा, नाम देते ही चला जाऊँगा। मोतीराम ने हठ ना छोड़ा। बोला अच्छा महाराज जी, मैं सत्संग ब्यास आकर सुन लूँगा। इसलिए दूसरे दिन बाबा जी ने तांगा मंगवा लिया, अपना बिस्तरा बांधकर उसमें रखवा दिया। हुक्म सिंह को नाम दिया और फ़ौरन तांगे में बैठकर स्टेशन चले आए और ब्यास के लिए रवाना हो गए। जब गाड़ी लुधियाना स्टेशन पर रुकी तो इत्तेफाक से हुजूर महाराज सावन सिंह जी स्टेशन पर ही मिल गए। आपने बाबा जी से अर्ज़ की, हुजूर, मेरा गाँव महिमा सिंह वाला नज़दीक ही है। हुजूर तशरीफ़ ले चलें और दर्शन देते जाएँ। बाबा जी ने फरमाया, मैं इस वक्त नहीं उतरूँगा और तुम इस इतवार डेरे भी मत आना। महाराज जी का नियम था कि जब छुट्टी पर घर आते तो हर इतवार को बाबा जी के सत्संग और दर्शन के लिए डेरे अवश्य जाते।
आप हैरान हुए कि आज क्या बात है, पहले तो कभी बाबा जी ने ऐसा हुक्म नहीं दिया। परंतु आज्ञा का पालन करते हुए आप अपने गांव चले आए। जब बाबा जी डेरे पहुंचे तो उन्हें इतना तेज बुखार चढ़ा कि नीचे की सांस नीचे और ऊपर की सांस ऊपर। ऐसा लगने लगा कि शायद बचेंगे नहीं। बारह दिन तक इतना तेज बुखार रहा कि सब घबरा गए। शरीर ऐसा तपता था कि पास खड़े हुए व्यक्ति को भी उसका सेंक लगता था। बीबी रुक्को तथा दूसरे सत्संगियों ने दवा लेने के लिए अर्ज की। आपने फरमाया, मैं बारह दिन कोई दवा नहीं लूंगा। बीबी रुक्को रोने लगी। बाबा जी ने फरमाया, अभी मैं जाता नहीं हूं तो फिक्र ना कर। बारह दिन बाद बुखार उतरा। जब हुजूर महाराज सावन सिंह जी करीब तेरह चौदह दिन बाद अगले इतवार को डेरे पधारे तो आपको बाबा जी के सख्त बीमार होने का पता चला। आपने अर्ज की, हुजूर, आपने मुझे आने से रोक दिया, अगर मैं आता तो आपकी कुछ सेवा करता। बाबा जी ने उत्तर दिया, बच्चू, आपसे बर्दाश्त नहीं होना था, इसलिए मैंने टाल दिया। जब हुजूर ने पूछा कि इस सख्त तकलीफ का कारण क्या था, तो बाबा जी महाराज ने बताया कि हुक्म सिंह के कर्म इतने सख्त थे कि काल ने उसे सात जन्म तपती हुई शिला पर तपाना था। मोती राम के हठ करने पर हमें उसके कर्म उठाने पड़े। हुजूर महाराज सावन सिंह जी ने इस बात का हुक्म सिंह को जीवन भर पता ना लगने दिया। उसके देहांत के बाद इसे प्रकट किया। नौकरी के दिनों में हुजूर के पास किशन सिंह नामक एक चौकीदार था। तेरह साल हुजूर की सेवा में रहा। ख्याल नेक थे, वाणी के पाठ का बड़ा शौक था। आधी रात को उठकर स्नान करके पाठ करता था। हुजूर का ख्याल था कि यह आदमी नेक है, वाणी का पाठ करता है, इसे नाम मिल जाए तो अच्छा है। एक बार जब बाबा जी हुजूर के पास दर्शन देने आए तो हुजूर ने कहा कि किशन सिंह आपके पास आएगा। हुजूर की प्रेरणा से किशन सिंह बाबा जी के पास आया। कुछ देर बैठा रहा, मगर कुछ बोला नहीं। माथा टेका और चला गया। संत खुद जीव से नहीं कहते कि तू नाम ले ले। किशन सिंह ने नाम नहीं मांगा। जब हुजूर अपने दफ्तर से वापस आए तो उन्होंने बाबा जी से पूछा, हुजूर, क्या किशन सिंह आपके पास आया था? बाबा जी ने जवाब दिया, हां, वह आया तो था, पर जो तुम्हारा ख्याल है वह नहीं होगा।
हुजूर ने कहा, आदमी नेक है, वाणी बराबर पढ़ता है, नाम मिल जाए तो अच्छा ही है। इस पर बाबा जी महाराज ने फरमाया, पढ़ना पढ़ाना और चीज है, नाम का मिलना कुछ और ही चीज है। इस जन्म में इसके कर्मों में नाम का मिलना नहीं है, इसे जलकर मरना है। हुजूर सुनाया करते थे कि कई वर्ष बाद जब आप रावलपिंडी गए तो किशन सिंह के गांव सैयद कसरावा की संगत से पूछा कि किशन सिंह का क्या हाल है। उन्होंने हुजूर को बताया कि एक बार किशन सिंह के मकान में आग लग गई। वह कोठे पर चढ़कर आग बुझाने गया तो आग में गिर पड़ा और मर गया। इसी प्रकार का एक और किस्सा हुजूर सुनाते थे। मरी में हुजूर का हरि सिंह नाम का एक अर्दली था। उसने ग्यारह वर्ष हुजूर के पास काम किया। एक बार जब बाबा जी महाराज मरी पहाड़ पर गए तो हुजूर ने हरि सिंह को बाबा जी से मिलाया। उसके जाने के बाद बाबा जी ने हुजूर से कहा, आप चाहे सौ साल तक हरि सिंह को सत्संग सुनाओ, इसे इस जन्म में नाम नहीं मिलेगा, इसे डूबकर मरना है। कुछ वर्ष बाद हरि सिंह अपने घर चला गया। वहां उस पर कोई मुकदमा बन गया। वह घबरा गया। चिट्ठी लिखकर रख दी कि मैं खुद मर रहा हूं, मेरे लिए किसी को ना पकड़ना, और पोखर में छलांग लगाकर डूब मरा। हुजूर फरमाया करते थे कि संतों की दृष्टि में कोई भी भला या बुरा नहीं होता। उन्हें जीव के कर्म इस प्रकार दिखाई देते हैं जैसे किसी शीशे की बोतल में रखी वस्तु हमें साफ दिखाई देती है। बाबा जी महाराज का हुजूर महाराज सावन सिंह जी को आदेश था कि महीने में दो नहीं तो एक पत्र तो जरूर लिखा करें। बाबा जी ने जो पत्र हुजूर को लिखे हैं उनमें आपका हुजूर के प्रति बहुत गहरा प्रेम प्रकट होता है। कुछ उदाहरण इस बात को स्पष्ट करने के लिए काफी होंगे। बरखुरदार बाबू सावन सिंह, तुम मेरे निज प्राण हो, तुम मेरे बेटे हो, गुरुमुख हो। मैं तुम पर बहुत बहुत खुश हूं। तुम एक दिन जरूर सचखंड पहुंचोगे और वहां सदा मेरे साथ रहोगे। फिर जन्म नहीं होगा जी। आप मुझे अपनी देह व प्राणों से भी प्यारे हो। फिर जन्म नहीं होगा। जहां मैं रहूंगा उसी जगह आप भी मेरे साथ रहेंगे। मैं आप पर बहुत बहुत राजी हूं। मैं आप पर सब तरह से बहुत बहुत राजी हूं। आप मेरे स्वरूप से भिन्न नहीं हो। काम काज के लिए दूसरी देह प्रतीत होती है जी।
हुजूर के पत्र पाकर बाबा जी बहुत प्रसन्न होते थे। आप खुद लिखते हैं, जिस वक्त आपकी चिट्ठी आती है, उस वक्त चित्त में इतनी खुशी और आनंद होता है जिसका बयान नहीं हो सकता है जी। भाई मन्ना सिंह, जो बाबा जी महाराज के पास रहकर वर्षों सेवा करते रहे थे, उन्होंने एक बार का हाल सुनाया। एक दिन हुजूर महाराज जी की चिट्ठी आई थी। मैंने देखा कि बाबा जी महाराज उसे बार बार हाथ में लेकर पढ़ रहे हैं। मुझे पता नहीं था कि वह क्या कागज़ है और उसमें क्या लिखा है। मेरे पूछने पर बाबा जी ने फरमाया कि यह चिट्ठी बाबू सावन सिंह जी की है। बड़े प्रेम और विरह से भरपूर है और उन्होंने नौकरी छोड़कर चरणों में आकर रहने की तड़प ज़ाहिर की है। इस पर मैंने अर्ज़ की, हुजूर, जब उनको इतनी तड़प है तो उन्हें यहाँ बुला लें। तो बाबा जी महाराज ने जवाब दिया, अभी उनसे बहुत दुनियावी काम लेना है। लेकिन बच्चू, एक दिन आएगा जब तुम देखोगे कि स्वामी जी महाराज उनसे किस कदर परमार्थ का काम लेते हैं। बाबा जी कई बार हुजूर महाराज सावन सिंह जी को लिखा करते थे, आप सब मेरी ही सेवा कर रहे हो, यह जो घर में कामकाज करते हो, यह भी सतगुरु का काम है। भजन और सिमरन करना भी सतगुरु का काम है। जब महाराज जी ने लिखा कि मुझे नौकरी छोड़कर चरणों में आने की इजाज़त दें तो बाबा जी ने जवाब में लिखा, सचखंड तो इसी पर्दे के पीछे है जी, दूर नहीं है। क्यों घबराते हो? खुद घर जाओगे जी। आपने लिखा कि घर को छोड़कर, नौकरी छोड़कर भजन करूँ। घर में आपका क्या है और नौकरी में आपका क्या है? रुपए में आपका क्या है? सोचकर देखो, इसको छोड़ना क्या और लेना क्या? यह तो मदारी की बाजी है। संसार सपना है जी। आपने लिखा, मैंने रुपए का ज़िक्र किसी से नहीं किया है। मुझे कहीं मान ना हो जाए। क्यों मान हो जाए? आपका क्या है उनमें? सब कुछ सतगुरु का है। आप उनके कामदार बने रहो। हुजूर को भजन की लगन शुरू से थी। कई बार विचार आता था कि सरकारी नौकरी की वजह से भजन को ज़्यादा समय नहीं दे पा रहे हैं। बाबा जी आपको दुनियावी फ़र्ज़ और भजन दोनों के लिए प्रेरणा देते रहते। आप फरमाते, भजन और सिमरन रोज रोज करना जिस वक्त भी समय मिले। जिस वक्त आप सरकारी काम कर रहे हो, उस वक्त का भजन मेरी तरफ है जी। एक बार हुजूर के मंझले बेटे सरदार बसंत सिंह इम्तिहान में फेल हो गए। हुजूर को ख्याल आया कि मेरे लड़के पढ़ने में ध्यान नहीं देते, जबकि औरों के लड़के छोटी उम्र में भी मन लगाकर पढ़ते हैं। आपने इसका जिक्र एक पत्र में किया। तब बाबा जी महाराज ने जवाब में लिखा, बसंत सिंह के लिए घबराओ नहीं, पढ़ाए जाओ और नक्शा कशी भी सिखाओ। अगर दो दफा पास ना हुआ तो क्या हरज है, फिर हो जाएगा। उसकी किस्मत को कौन देख आया है। आप ऐसा अफसोस करते हो कि मेरे लड़के नहीं पढ़ते, औरों के छोटे छोटे पढ़ते हैं। ख्याल करो, औरों के लड़कों को भजन भी मिला है, और जो मरेंगे नरक को जाएंगे, और आपके लड़के घर को जाएंगे। आपका वंश औरों से कैसे मिल सकता है? एक बार बाबा जी ने बीबी रुक्को से कहा कि बचिंत सिंह यानी हुजूर महाराज सावन सिंह जी के बड़े पुत्र के कर्म बहुत भारी हैं। उसको अपने घर के आंगन में वृक्ष के नीचे फांसी लगेगी। इस पर बीबी रुक्को ने अर्ज की, बाबा जी, बाबू सावन सिंह जी तो आपके प्रेमी सेवक और गुरुमुख शिष्य हैं। अगर बचिंत सिंह के साथ ऐसा हुआ तो क्या बाबूजी को दुख ना होगा? इस पर बाबा जी महाराज ने कोई उत्तर न दिया। इसके बाद जब बाबा जी महाराज बीबी रुक्को के साथ महिमा सिंह वाला गांव तशरीफ ले गए तो एक दिन पूरी रात भजन में बैठे रहे। सुबह उठकर बीबी रुक्को को बुलाया और फरमाया कि मेरे बिस्तरे की रस्सी लेकर इसे आंगन के पेड़ से बांधकर लटका दो। जब बीबी रुक्को ने रस्सी पेड़ पर से लटका दी तो बाबा जी ने बचिंत सिंह जी को बुलाकर रस्सी के दूसरे सिरे का फंदा बनवाकर बचिंत सिंह जी के गले में डाला और बीबी रुक्को को हुक्म दिया कि जब मैं रस्सी खींचूं तब चाकू के एक ही वार से सिर के ऊपर की रस्सी काट देना। जब बाबा जी ने रस्सी को खींचा तो बीबी रुक्को ने उसे एक ही वार में काट दिया। इसके बाद बाबा जी महाराज ने बचिंत सिंह जी से फरमाया, जा, तुझे स्वामी जी महाराज ने बख्श दिया है। यह घटना सरदार बचिंत सिंह जी कभी कभी सुनाया करते थे। बीबी रुक्को से भी यह किस्सा मैं एक दो बार सुन चुका हूं।
हुजूर को बाबा जी महाराज ने एक पत्र में परमार्थी के लिए रहनी बताई और इस प्रकार आदेश दिया, जिस वक्त सरकारी काम कर चुको फिर किसी के साथ नहीं बोलना और शाम के वक्त छह से आठ बजे तक भजन में बैठना, फिर आठ बजे से दस बजे तक सत्संग करना, उसके बाद चाहे सो जाना चाहे फिर गप्पे मारते रहना, फिर सुबह के साढ़े चार बजे भजन में बैठ जाना, फिर दिन भर सरकारी काम करना, साथ ही बातें करते रहना। पर जिस वक्त सरकारी काम से छुट्टी हो तब बातें नहीं करना और न ही उनके साथ बैठकर वक्त खराब करना जो सत्संगी नहीं है। रोटी अकेले में चौके में बैठकर खाना। दुनिया में छिपे रहना है जी, आपको तो लोगों के साथ काम करना है। रहनी आपकी न्यारी होनी चाहिए जी। अगर आपको कोई चीज मुफ्त में दे तो नहीं लेनी है। जैसे मुर्गाबी दिन भर पानी में तैरती है, पर जिस वक्त उड़ती है सूखी की सूखी। इस तरह संसार में रहना है जी। खुद मेरी अर्ज है कि आप पर दया मेहर पहुंचे इसी वक्त जी। इस कठिन रहनी पर हुजूर महाराज सावन सिंह जी जैसे पूर्ण पुरुष ही चल सकते थे। हर पत्र में बाबा जी का हुक्म होता था कि जिस वक्त भी सरकारी काम से फुर्सत मिले भजन सिमरन करो। हुजूर महाराज जी भी बाबा जी महाराज के हुक्म के अनुसार चलने की पूरी कोशिश करते थे। अपनी सारी तनख्वाह आप बाबा जी से पूछकर उनके आदेश के अनुसार खर्च करते थे। बाबा जी कभी-कभी खुद आपसे आने वाले वर्ष की आमदनी का ब्यौरा पूछते और फिर खर्च करने के बारे में आदेश देते। 25 नवंबर अठारह सौ सत्तानवे के पत्र में आपने हुजूर को लिखा, यह भी लिखना कि रुपया इस साल में कितना आएगा, तनख्वाह और भत्ता एक माफिक है या अलग, लिखना। फिर मैं आपको इस साल की कमाई खर्च करने के बारे में बताऊंगा। और आप मेरे प्राण हो जी, खुद मेरे साथ रहोगे। डेरे में जब छोटा सत्संग घर बनकर तैयार हो गया तो इसमें बाबा जी महाराज ने केवल एक ही सत्संग किया। प्रेमी सत्संगियों के बार बार अनुरोध करने पर फरमाया, यहाँ बाबू सावन सिंह सत्संग किया करेंगे। अपने धुरधाम जाने से कुछ महीने पहले आपने फरमाया, हमारा यहाँ का काम खत्म हो चुका है। फिर फरमाया, हम बहुत समय से यही काम करते आए हैं। इसके बाद अब मृत्यलोक में वापस नहीं आएँगे। चोला छोड़ने से कुछ महीने पहले जुलाई 1903 में एक इतवार के दिन बाबा जी महाराज ने हुक्म दिया कि सब सत्संगी जाकर सत्संग घर में भजन में बैठें। आप खुद नहीं गए। बीबी रुक्को तथा एक और सत्संगी भी नहीं गए। बाबा जी महाराज ने हुक्म दिया कि बीबी, आप दोनों भी सत्संग घर में जाकर भजन में बैठो। बीबी रुक्को ने कहा कि आप जाएँगे तो हम भी जाएँगे, आप चलकर सत्संग करो। बाबा जी बोले, तू जा तो सही, सत्संग करने वाला वहाँ बैठा है। बाबा जी के हुक्म देने पर बीबी रुक्को उस सत्संगी के साथ गईं। सत्संगी तो बाहर खड़ा रहा और बीबी रुक्को सत्संग घर में गईं। जब सत्संग घर के अंदर पैर रखा तो वह बोल उठी, यह क्या मौज बदल गई, और वहीं से वापस लौट आईं। बाबा जी के पास आकर बोली, ना चाचा जी के दर्शन हुए, ना आपके दर्शन हुए, वहाँ तो बाबू सावन सिंह जी आसन पर बैठे हुए हैं। इस पर बाबा जी महाराज ने फरमाया, बीबी हुक्म मानो। और फिर फरमाया, जिस दिन बाबू सावन सिंह पहले दिन बाबू काहन सिंह के साथ सत्संग में आए थे, उसी दिन मैंने तुमसे कह दिया था कि यह पिछला अंकुरी अभ्यासी है, इससे स्वामी जी महाराज परमार्थी काम लेंगे, और अभी इस बात को छिपाए रखना। इसके बाद बीबी रुक्को ने सब सत्संगियों से कहा कि सब फिर से भजन में बैठो। तब सब दोबारा भजन में बैठे। जब भजन से उठे तो बीबी रुक्को ने पूछा, ठीक ठीक और सच सच बताओ कि आज किसके दर्शन हुए हैं? तो सब सत्संगियों ने कहा कि बाबू सावन सिंह जी के दर्शन हुए हैं। इस प्रकार बाबा जी महाराज चोला छोड़ने से कई महीने पहले से अपने जाने के और हुजूर महाराज सावन सिंह जी को अपना जानशीन नियुक्त करने के साफ इशारे देते रहे। उन्हीं दिनों इन बातों को सुनकर एक सत्संगी ने बाबा जी महाराज से कहा कि मैं आपके सिवा किसी को नहीं मानूँगा। इस पर बाबा जी ने फरमाया कि तुम लोगों का कभी उद्धार नहीं होगा। तब सत्संगी ने हाथ जोड़कर अर्ज की, सच्चे पातशाह, मैं तो बहुत नादान हूँ, कृपा करके अपनी बात समझाइए। बाबा जी ने जवाब दिया, प्रत्यक्ष बैठे संत जिसे अपना जानशीन मुकर्रर करते हैं वह उनका ही स्वरूप होता है। फिर फरमाया, जिसे मैं मुकर्रर करूँगा वह मुझसे भी तेजस्वी होगा। मैं गुप्त रहा हूँ और वह प्रकट रहेगा। मैं तो हर एक का लिहाज रखता था, वह परमार्थी के सिवा किसी से मेलजोल नहीं रखेगा। फिर बाबा जी ने कहा, संतमत की किसी को समझ नहीं आई, जिसे संत खुद समझ देंगे वही समझेगा, जीव को क्या खबर है। एक सत्संगी ने पूछा कि संत एक से दूसरे चोले में किस प्रकार समा जाते हैं। इस पर बाबा जी ने फरमाया कि जिस तरह जल में मिसरी समा जाती है, जल का रंग नहीं बदलता और स्वाद बदल जाता है। चोला छोड़ने से तीन चार महीने पहले बाबा जी ने भाई सुरैन सिंह और भाई मग्घर सिंह को नाम दिया। ये दोनों बहुत समय तक सत्संग में हुजूर महाराज सावन सिंह जी के पाठी का काम करते रहे। 26 दिसंबर 1903 को बाबा जी ने ज्योति जोत समाने से तीन दिन पहले लाला मंगत राय जी को नामदान बख्शा। लाला मंगत राय जी हुजूर के सबसे पहले सेक्रेटरी थे। जब परमधाम जाने में थोड़े दिन रह गए तो एक सत्संगी ने जिक्र किया कि हुजूर, होती मर्दान वाले बाबा करम सिंह जी ने अपने जाने से कई दिन पहले कह दिया था कि अब वह ये चोला छोड़ जाएँगे। इस पर बाबा जी महाराज ने फरमाया, हां, महात्माओं में ताकत होती है कि वे चाहें तो बरसों पहले बता दें कि हम फलां यानी अमुक दिन और तारीख को जाएँगे। फिर आपने फरमाया, हमारे जाने में अब महीने या हफ्ते नहीं, बस कुछ दिन ही बाकी हैं। यह सुनकर संगत की आँखों से आँसू बह चले। भाई मिल्खी राम ने रुंधे गले से पूछा, हुजूर, हमें किसके सुपुर्द कर चले हैं? बाबा जी महाराज ने उत्तर दिया, तुम लोग कोई फिक्र ना करो, हमारे बाद बाबू सावन सिंह काम करेंगे। उसका मुझसे चौगुना तप तेज होगा। हमारी कमाई के जौहर हमारे जाने के बाद जाहिर होंगे। बाबू सावन सिंह के द्वारा लाखों जीवों का उद्धार होगा। गांव-गांव और शहर-शहर में राधा स्वामी नाम गूंज उठेगा। बाबा जी महाराज के अंतिम दिनों का सारा हाल बीबी रुक्को और मिल्खी राम जी समय-समय पर हुजूर महाराज सावन सिंह जी तक पहुंचाते रहे।
अपने 25 अक्टूबर 1903 के पत्र में बीबी रुक्को बताती हैं कि बाबा जी का ख्याल तीन चार दिन से अंतर में ही अधिक रहता है और फरमाते हैं कि अब वृत्ति ऊपर की ओर जाती है तथा नीचे नहीं उतरती। जब वचन करते हैं तो अच्छी तरह समझाते हैं, फिर सुरत चढ़ा लेते हैं और न कोई बीमारी है, न कुछ तकलीफ, न कुछ दवा ही करते हैं। और एक समय बीबी देवा महाराज जी के पास दर्शन के लिए गईं तो हुक्म फरमाया कि अब बाबू सावन सिंह को पकड़ो। 28 अक्टूबर 1903 को मिट्ठापुर वाले सत्संगी भाई मिल्खी राम जी सत्संग में आए तो बाबा जी महाराज ने अपने पास बुलाकर फरमाया, कुछ गुप्त भेद खोलने का विचार है। यह वचन स्वामी जी महाराज के हुक्म से बोलता हूँ, सो तुम लिखो। अनामी पद के आसपास की धाराओं को लिखित रूप में प्रकट करने का हुक्म हुआ है। उस वक्त बीबी रुक्को भी हाजिर थीं। बीबी जी ने कहा कि पहले बहुत वाणी बड़े हंस यानी स्वामी जी की बोली हुई है। अगर दया करनी है तो स्वामी जी से अर्ज करें कि संगत पर आंतरिक दया बख्शें, बाहर लिखने की नहीं। इस पर बाबा जी महाराज कुछ देर खामोश रहकर बीबी रुक्को से बोले कि मैंने स्वामी जी महाराज के आगे अर्ज कर दी है। चार या पाँच दिसंबर को बाबा जी महाराज के पास कुछ सत्संगी बैठे हुए थे। तब बाबा जी ने फरमाया कि पौष की चतुर्दशी, अंग्रेजी हिसाब से दिसंबर की 28 तारीख की रात को मुझे जरूर चले जाना है। ध्यान दें कि बाबा जी महाराज ने 28 दिसंबर की रात्रि और 29 की सुबह के बीच चोला छोड़ा। फिर कुछ परमार्थ की बातें की और फरमाया कि जो सतगुरु के हुक्म और वचन के अंदर रहते हैं, वे जीते जी मुक्त हो जाते हैं। बाबा जी महाराज के चोला छोड़ने के बारह दिन पहले बीबी रुक्को ने अर्ज की, बाबा जी महाराज, आपने फरमाया था कि छह जानशीन मुकर्रर करेंगे। इस पर बाबा जी ने फरमाया कि पहले मेरा ख्याल था कि छह होंगे, अब स्वामी जी महाराज की मौज एक की ही है, सो एक से ही छह का काम ले लेंगे और यह काम बाबू सावन सिंह से लिया जाएगा। धुरधाम सिधारने से कुछ दिन पहले आपकी कोठरी में शब्द की ऐसी जोरदार गूंज और जबरदस्त कशिश थी कि भाई मन्ना सिंह, बीबी रुक्को तथा एक और सेवादार को छोड़ जो भी कोठरी के अंदर जाता, उसकी रूह एकदम चढ़ जाती और वे दोनों उसे उठाकर बाहर लाते।
बाबा जी महाराज 28 दिसंबर की रात और 29 की सुबह के बीच ज्योति जोत समा गए। उस समय हुजूर महाराज सावन सिंह जी एबटाबाद में थे। हुजूर ने एक बार बाबा जी महाराज से अर्ज की थी, हुजूर, अपने अंतिम समय मुझे चरणों के पास ही रखिएगा। बाबा जी ने जवाब दिया, नहीं बच्चू, तुम सहार नहीं सकोगे, पर बाद में संस्कार सब तुम्हारे ही हाथों होगा। हुजूर 29 दिसंबर की शाम को डेरे आ गए। दूसरे दिन सुबह 30 दिसंबर को बाबा जी महाराज के पार्थिव शरीर का संस्कार हुजूर के हाथों से हुआ। बाबा जी महाराज अपने जीवन काल में कई बार हिदायत देते थे कि उनके बाद उनकी कोई समाधि, चबूतरा, छतरी आदि ना बनाई जावे। बाबा जी के पावन शरीर का संस्कार ब्यास नदी के किनारे किया गया। हुजूर महाराज जी बयान करते थे कि जिस जगह बाबा जी महाराज का संस्कार किया था, वहां दूसरे दिन ही दरिया का पानी चढ़ आया। दरिया वह जगह ही बहा ले गया जहां संस्कार किया गया था और उनके फूल भी न चुने जा सके। बाबा जी महाराज बचपन से ही आध्यात्म के प्रेमी और सत्य के खोजी थे। बारह वर्ष की कोमल आयु में आप पांच नाम और शब्द के भेद की खोज में घर से निकल पड़े थे। पांच साल तक स्थान स्थान पर तलाश करते रहने और कई महात्माओं से भेंट करने के बाद वह सत्रह वर्ष की आयु में स्वामी जी महाराज के पास आगरा पहुंचे और नामदान प्राप्त किया। उसी साल आप सेना में भर्ती हो गए और चौंतीस वर्ष की सैनिक सेवा के बाद पचास वर्ष की आयु में पेंशन लेकर रिटायर हुए। जब आपने 1877-78 से नाम की बख्शिश शुरू की, तब आपकी आयु उनतालीस वर्ष की थी और सेना में हवलदार थे। बावन वर्ष की आयु में आप ब्यास नदी के किनारे डेरे में आकर स्थायी रूप से रहने लगे। 2343 भाग्यशाली जीवों को नाम दिया और 29 दिसंबर 1903 को चौंसठ वर्ष की आयु में ज्योति जोत समा गए।